दोस्तों गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vikas Gk Classes में। और जैसा कि आपको पता है, रोज़ आठ बजे अपनी सुबह इंडिया की पॉलिटी चल रही है दोस्तों, और शाम को आठ बजे अपनी राजस्थान जीके की क्लास चल रही है। तो सुबह वाली क्लास में दोस्तों अपना टॉपिक चल रहा था भारत की लोकसभा। तो लोकसभा की मैंने पाँच से छः क्लासें ले ली है और आज अपना टॉपिक है प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री से रिलेटेड सारे क्वेश्चन करेंगे दोस्तों। टॉप तीन सौ क्वेश्चन मैं आपको इस क्वेश्चन टॉपिक से रिलेटेड कराऊंगा। शुरू करते हैं आज की क्लास और वीडियो के अंत तक बने रहना। वीडियो के अंत में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में देना। इससे पहले कहना चाहूँगा दोस्तों, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों या किसी स्टडी ग्रुप से जुड़े हो तो वहाँ भी शेयर करिएगा। शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, और इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है भारत के प्रधानमंत्री हैं, नियुक्त होते हैं, निर्वाचित होते हैं, मनोनीत होते हैं या चयनित होते हैं। यानी भारत के प्रधानमंत्री कैसे बनते हैं दोस्तों? ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, नियुक्त होते हैं दोस्तों भारत के प्रधानमंत्री, ए ऑप्शन राइट होगा। दूसरा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है लगातार दूसरी बार प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले व्यक्ति हैं। लगातार दो बार प्रधानमंत्री कौन बने दोस्तों? इनमें से ये सभी ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी लगातार दो दो बार प्रधानमंत्री बने थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट करना, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है दोस्तों, भारत प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है दोस्तों? ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, राष्ट्रपति जी प्रधानमंत्री की नियुक्ति करते हैं दोस्तों, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन में पूछा है दोस्तों, भारत के प्रधानमंत्री का पद, भारत के प्रधानमंत्री का पद कैसा है दोस्तों? ऑप्शन ए राइट संविधान द्वारा गठित है दोस्तों, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, भारत के प्रधानमंत्री का पद संविधान द्वारा गठित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि प्रधानमंत्री को उसके पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? पद की गोपनीयता की शपथ दिलाता है दोस्तों राष्ट्रपति, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन में पूछा है आपसे सामान्यतः प्रधानमंत्री, सामान्यतः प्रधानमंत्री कौन होता है दोस्तों? ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। लोकसभा के बहुमत दल का नेता कौन होता है? वो प्रधानमंत्री होता है दोस्तों, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है भारत में एक व्यक्ति एक से अधिक अधिक कितनी बार प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त हो सकता है दोस्तों? ऑप्शन डी राइट आंसर होगा दोस्तों, क्योंकि इंडिया में कोई लिमिट नहीं अपने, कोई भी नेता कितनी भी बार अपने पद पर आसीन हो सकता है, बस डी ऑप्शन राइट आंसर होगा दोस्तों।
अगला क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन में पूछा है भारत में शक्तियों का प्रमुख उभरता केंद्र है। भारत में शक्तियों का प्रमुख उभरता केंद्र कौन है दोस्तों? ये होगा दोस्तों ऑप्शन सी, प्रधानमंत्री के पास ही सारी शक्तियां होती है, सी ऑप्शन राइट होगा। अगला प्रश्न है, तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है दोस्तों निम्नलिखित में से कौन लोकसभा का नेतृत्व करता है? ऑप्शन सी सही होगा दोस्तों, सी ऑप्शन राइट होगा, प्रधानमंत्री लोकसभा का नेतृत्व करता है, याद रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है संघीय मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? संघ की मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष ऑप्शन बी राइट आंसर होगा दोस्तों, प्रधानमंत्री ही संघीय मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष होता है, बात याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है दोस्तों कि नीति आयोग का अध्यक्ष होता है, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है दोस्तों? ऑप्शन सी सही होगा, प्रधानमंत्री नीति आयोग का अध्यक्ष है। नीति आयोग को पहले योजना आयोग कहते थे दोस्तों, योजना आयोग। मोदी सरकार ने 1 जनवरी 2015 को इस योजना आयोग का नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया दोस्तों, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है आमतौर पर प्रधानमंत्री, आमतौर पर भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, आमतौर पर भारत के प्रधानमंत्री क्या होते हैं दोस्तों? ऑप्शन बी लोकसभा से सांसद चुन के जाते हैं और वो प्रधानमंत्री होते हैं दोस्तों, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। और ये आया है, ये बिहार, बिहार की स्टेट एग्जाम में ये प्रश्न आया हुआ है उन्नीस सौ अठानवे में, देख लो दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ आपके लिए। अगला क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन में पूछा है दोस्तों भारत के प्रधानमंत्रियों का निम्नलिखित में से कौन काल, कौन सा काला, कालानुक्रम सही है, यानी सही कालक्रम कौन सा है दोस्तों, ये बात अपने को पूछी है और इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी दोस्तों आप देख लीजिएगा क्रम के अनुसार कौन कौन पहले आएगा। अगला प्रश्न है, तो इस क्वेश्चन में पूछा है दोस्तों, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि संसदीय तंत्र में वह व्यक्ति प्रधानमंत्री चुना जाता है जो निम्न का नेता होता है। कौन? निम्न सदन में बहुमत प्राप्त दल होता है उसका जो नेता होता है वही दोस्तों प्रधानमंत्री चुना जाता है। आरआरबी 2003 में एक क्वेश्चन आया हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट करिएगा। अगला प्रश्न है, तो इस क्वेश्चन में पूछा आपसे मंत्रिमंडल यानी संघीय की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? ऑप्शन डी राइट आंसर होगा दोस्तों, मंत्रिमंडल की अध्यक्षता की बैठक की अध्यक्षता करता है प्रधानमंत्री दोस्तों। आरआरबी 2004 में एक क्वेश्चन आया हुआ है। अगला प्रश्न है, तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है दोस्तों प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, यह किस अनुच्छेद में वर्णित है? कौन से अनुच्छेद में है दोस्तों ये बात है? ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, अनुच्छेद 75 में है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट करना दोस्तों।
अगला प्रश्न है, तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि भारत के प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार की कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? उम्मीदवार की कम से कम दोस्तों 25 वर्ष आयु होनी चाहिए। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। आरआरबी 2004 में एक क्वेश्चन आया हुआ है। अगला क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है दोस्तों, भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, भारत के प्रधानमंत्री होते हैं दोस्तों ऑप्शन सी लोकसभा में बहुमत दल के नेता भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। आरआरबी 2003 में एक क्वेश्चन पूछा है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि भारत यानी प्रधानमंत्री कौन बनता है? प्रधानमंत्री कौन बनता है? ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। लोकसभा में बहुमत दल का नेता ही क्या है, प्रधानमंत्री बनता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है, क्या पूछा है दोस्तों, यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य हो तो क्या होगा? उच्च सदन के सदस्य होंगे तो ऑप्शन ए वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकेंगे। ए ऑप्शन राइट आंसर होगा, बाकी सब गलत होंगे दोस्तों, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है, अब तक लोकसभा में प्रस्तुत अविश्वास प्रस्ताव सर्वाधिक बार किस प्रधानमंत्री की सरकार के खिलाफ रखे गए थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट कर लो दोस्तों, कौन सी सरकार के विरुद्ध रखे गए? ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। ये रखे गए थे इंदिरा गांधी की सरकार के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव रखे गए थे दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, और वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करना, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करना। अगर फैक्ट वाली क्विज चाहते हो तो फॉलो करिए Vikas GK classes Facebook page और Vikas GK classes Instagram page. Same to same तीनों जगह आपको लोगो एक ही देखा दिखेगा दोस्तों, जैसा अपने यूट्यूब चैनल का लोगो है वैसा ही। तो मिलते हैं दोस्तों रात को 8 बजे राजस्थान जीके की क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।